Hello friends, welcome to my channel Tech help. Friends, आज इस ट्यूटोरियल में हम लोग एक remote control switch बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और इस remote control switch को बनाना सीख लेते हैं। देखिए दोस्तों, आज हम इस सर्किट को बनाना सीखेंगे। दोस्तों ये एक remote control switch है और फ्रेंड्स देखिए ये है इसका रिसीवर सर्किट और ये है इसका ट्रांसमीटर सर्किट। और दोस्तों ये transmitter circuit three volt power supply से काम करेगा और ये receiver circuit twelve volt power supply से काम करेगा। और फ्रेंड्स देखिए इस रिसीवर सर्किट में मैंने यहां पर एक रिले लगाया है। दोस्तों इस रिले के साथ आप कोई भी इलेक्ट्रिक लाइट या फैन या कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम इस remote control switch को बनाना सीख लेते हैं। दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा ऐसा एक ब्लैंक पीसीबी बोर्ड का टुकड़ा। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक सोलह पिन आईसी स्टैंड। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस आईसी स्टैंड को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद इसे हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक C D four zero one seven I C. Friends देखिए इस आईसी में टोटल सोलह पॉइंट्स है। और फ्रेंड्स देखिए आईसी में यहां पर ये जो कटा हुआ भाग है इसके इस साइड में ये जो सारे पॉइंट्स है ये है वन नंबर से लेके एट नंबर तक। और फ्रेंड्स आईसी के इस साइड में ये जो सारे पॉइंट्स है ये है नाइन नंबर से लेके सोलह नंबर तक। और दोस्तों ये जो सोलह नंबर पॉइंट है ये है इस आईसी का पॉजिटिव पॉइंट। और फ्रेंड्स ये जो एट नंबर पॉइंट है ये है इस आईसी का नेगेटिव पॉइंट। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस आईसी को आईसी स्टैंड में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स देखिए आईसी का जो कटा हुआ भाग है ये है इस साइड में। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें इस तार को आईसी के एट नंबर और थर्टीन नंबर पॉइंट के साथ एक साथ ऐसे सोल्डर कर लेना है। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा और एक छोटा सा तार का टुकड़ा। उसके बाद फ्रेंड्स अब हमें इस तार को आईसी के फोर नंबर और फिफ्टीन नंबर पॉइंट के साथ एक साथ ऐसे सोल्डर कर लेना है। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक टेन के रजिस्टर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस रजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद फ्रेंड्स देखिए इसे हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें इस तार को टेन के रजिस्टर के इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है। Friends देखिए यहाँ पर आईसी का एट नंबर और थर्टीन नंबर पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक IR receiver. उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस रिसीवर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स इसका जो नेगेटिव पॉइंट है ये है ऊपर की तरफ और जो पॉजिटिव पॉइंट है ये है नीचे की तरफ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें IR receiver का जो पॉजिटिव पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर टेन के रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने सर्किट के साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ, उसके बाद IR receiver का नेगेटिव पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें इस तार को IR receiver के नेगेटिव पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है आईसी के सोलह नंबर पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें इस तार को आईसी के चौदह नंबर पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर टेन के रजिस्टर का एक पॉइंट और IR receiver का पॉजिटिव पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक वन के रजिस्टर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस रजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस रजिस्टर का एक पॉइंट सोल्डर करना है आईसी के टू नंबर पॉइंट के साथ। उसके बाद रजिस्टर का दूसरा पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक double two double two A transistor. और फ्रेंड्स देखिए ये है इसका कलेक्टर पॉइंट, ये है इसका बेस पॉइंट और ये है इसका एमिटर पॉइंट। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें इस ट्रांजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स देखिए ट्रांजिस्टर का जो कटा हुआ भाग है ये है इस साइड में और जो राउंड पोर्शन है ये है इस साइड में। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें ट्रांजिस्टर का जो बेस पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर वन के रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने सर्किट के साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद ट्रांजिस्टर का एमिटर पॉइंट हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर आईसी का एट नंबर, थर्टीन नंबर और टेन के रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक ट्वेल्व वोल्ट रिले। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें रिले को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लेकिन दोस्तों लगाते समय आपको एक चीज ध्यान में रखना है, रिले के जिस साइड में तीन पॉइंट है वो साइड रहेगा बोर्ड के इस साइड में, और दोस्तों रिले के जिस साइड में दो पॉइंट है वो साइड रहेगा बोर्ड के इस साइड में। उसके बाद फ्रेंड्स रिले को हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा दो पीस तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें एक तार रिले के इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स अब हमें दूसरा तार रिले के इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर I R receiver का नेगेटिव पॉइंट और आई सी का सोलह नंबर पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक वन एन चार हजार सात डायोड। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें डायोड को ऐसे काट लेना है। काटने के बाद इस डायोड को हम लोग रिले के ये दो पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। और दोस्तों देखिए डायोड का जो सफेद मार्क का निशान है ये है नीचे की तरफ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा दो पीस तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें एक तार इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद दूसरा तार हम लोग इस पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे। तो दोस्तों ये दो तार हो गया इस सर्किट का पावर सप्लाई का दो तार। ये है नेगेटिव तार और ये है पॉजिटिव तार। तो दोस्तों रिसीवर सर्किट कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम ट्रांसमीटर सर्किट बना लेते हैं। दोस्तों ट्रांसमीटर सर्किट बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा ऐसा एक छोटा सा ब्लैंक पीसीबी बोर्ड का टुकड़ा। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक I R L E D. उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस एल ई डी को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स ये है इसका पॉजिटिव पॉइंट और ये है इसका नेगेटिव पॉइंट। उसके बाद I R L E D को हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक micro push to on switch. उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस स्विच को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद इसे हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक छोटा सा तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें इस तार को I R L E D के पॉजिटिव पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है स्विच के इस पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा दो पीस तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें एक तार स्विच के इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद दूसरा तार हम लोग I R L E D के नेगेटिव पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे। तो दोस्तों ये दो तार हो गया इस सर्किट का पावर सप्लाई का दो तार, ये है पॉजिटिव तार और ये है नेगेटिव तार। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें लेना पड़ेगा दो डबल ए बैटरी होल्डर। दोस्तों ये बैटरी होल्डर आपको आसानी से किसी खराब खिलौने से आपको मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें बैटरी होल्डर के पीछे की तरफ सर्किट को गम से फिक्स कर लेना है। फिक्स करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब हमें पॉजिटिव तार को बैटरी होल्डर के पॉजिटिव पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद नेगेटिव तार को हम लोग बैटरी होल्डर के नेगेटिव पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे। तो दोस्तों ये पूरा सर्किट कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इस सर्किट का सर्किट डायग्राम एक बार देख लेते हैं। देखिए दोस्तों ये है इस सर्किट का सर्किट डायग्राम, इसे आप लोग ध्यान से देख लीजिए। तो दोस्तों चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं।
तो दोस्तों चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं। फ्रेंड्स, इस सर्किट के साथ मैंने यहाँ पर एक बारह वोल्ट एडाप्टर कनेक्ट किया है और दोस्तों देखिए इस रिले के साथ मैंने यहाँ पर एक एल ई डी बल्ब कनेक्ट किया है। तो चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग बहुत ही आसानी से अपने घर में एक remote control switch बना सकते हैं।
तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को जरूर ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिए। तो दोस्तों आज इतना ही, आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए bye friends and thanks for watching.